वो तो एक परवाज़ है, पुरज़ोर एक आवाज़ है, खामोशियों की है ज़ुबां, चल दे तू चल दे कारवां, वो है जहाँ वो है जहाँ, लगती है जैसे आसमां, वो है यही वो रोशनी। Tejaswini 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 Tejaswini
नमस्कार, Tejasvini में आप सभी का स्वागत है। साहित्य और राजनीति सुनने में दो अलग-अलग क्षेत्र लगते हैं, लेकिन जिन्होंने साहित्य और राजनीति दोनों को साधा, दोनों की महारथी, राजनीति और साहित्य दोनों में जिनका वर्चस्व रहा है, जी हाँ, हमारी आज की Tejasvini जानी मानी साहित्यकार, भाजपा की वरिष्ठ नेता और गोवा की राज्यपाल Mridula Sinha. साहित्य और राजनीति के प्रति संपूर्ण समर्पण का ही दूसरा नाम प्रख्यात लेखिका और वर्तमान में गोवा की महामहिम राज्यपाल Mridula Sinha. साहित्य के प्रति रुझान ने शिक्षण के करियर को अलविदा कह दिया। सामाजिक कार्यों के जरिए राजनीति में प्रवेश कर भारतीय जनता पार्टी की महिला इकाई की पहली अध्यक्षा बनी, लेकिन साहित्य सृजन लगातार जारी रहा। उन्होंने पांचवां स्तंभ पत्रिका का संपादन कार्य किया। महिलाओं और पुरुषों के समान अधिकारों की अलम्बरदार और नई सोच के साथ सांस्कृतिक मूल्यों में विश्वास रखने वाली Mridula Sinha की प्रकाशित कृतियों में अनेक कहानियां, उपन्यास और लेख हैं, जो सामाजिक, मनोवैज्ञानिक, स्त्रियों, बच्चों और ग्रामीण परिवेश से ताल्लुक रखते हैं। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ और स्वच्छ भारत जैसे महत्वपूर्ण अभियानों से सक्रियता से जुड़ी Mridula Sinha हैं हमारी आज की Tejasvini. तो आइए मुलाकात करते हैं जानी मानी रचनाकार और गोवा की राज्यपाल Mridula Sinha से। बहुत बहुत स्वागत है मृदुला जी Tejasvini में आपका।
धन्यवाद।
तो आपने तो आ, मतलब एक लंबी यात्रा की है अगर हम देखें, और कह सकते हैं आ, कि लोकपथ से राजपथ तक कह सकते हैं,
कह सकते हैं, लेकिन लोकपथ नहीं छूटता है। अभी भी मुझे ऐसा लगता है कि मैं अपने गांव में ही हूँ।
हम्म। हम्म।
और कुछ लोग, मेरे पति भी परेशान हो जाते हैं कि जहाँ हैं उसके सपने देखिए, लेकिन मैं गांव में ही रहती हूँ और उससे मुझे बहुत प्रेरणा मिलती है।
हम्म।
और किसी समस्या के समाधान के लिए
हम्म।
मैं गांव के जो लोकगीत हैं उनमें लोक कथाएँ हैं, उनमें डूबती हूँ और आज की समस्या का भी समाधान उसमें मिलता है।
हम्म।
थोड़ा सा अंतर करके हमें उसे लागू करना चाहिए।
जी, तो आप ना तो कभी एमएलए रही, ना कभी एमपी रही, ना कभी मंत्री रही, आप सीधे सीधे राज्यपाल बनी। राजनीति में आपका जो का जो पूरा एक पूरा आपका जो जीवन का जितना वर्ष गया है और जो सोशल वर्क आपने किया, क्या आपको लगता है उसी की वजह से आज आप राज्यपाल पद तक पहुंची?
मैं एमएलए एमपी नहीं बनी, मैं एमएलए एमपी बनाती रही।
<laughs> अच्छा।
महिलाओं को इसको बनना है, उसको बनना है, क्योंकि पार्टी में जो ऑर्गेनाइजेशनल वर्क होता है, संगठनात्मक काम होता है, वो बहुत महत्वपूर्ण होता है।
जी। हम्म। हम्म।
उसके लिए दृष्टि भी चाहिए, आगे देखने का भी चाहिए, सोच चाहिए। महिलाओं की स्थिति भी, जैसे मैं महिला मोर्चा की अध्यक्ष थी, तो उस नाते महिलाओं का, भारतीय महिलाओं का इतिहास क्या था, वर्तमान क्या है और उनको कहाँ ले जाना है, ये बहुत कुछ सोचना विचारना पड़ता है।
हम्म। हम्म।
और इसके कारण, लेकिन मैं कहना चाहूँगी, मुझे कोई संघर्ष नहीं करना पड़ा।
हम्म।
जैसे लगता है थाली में परोस परोस के लोग मुझे देते रहे। शुरू में ही मुझे राष्ट्रीय सह मंत्री ये बनाया राजमाता विजयराजे सिंधिया के साथ। उसके बाद वो कभी कहने की ज़रूरत नहीं हुई। 1980 से लेके और पिछले नौ महीने के पहले तक मैं राष्ट्रीय कार्य समिति में थी।
हम्म। हम्म।
तो इतना अधिक सम्मान मिला है मुझे सबका, और आज भी बहुत मिल रहा है, क्योंकि मुझे यही लगता है कि जड़ से जुड़े हुए रहने के कारण जो समस्याएं हैं सही मायने में महिलाओं की या समाज की, उसको आगे।
हम्म। अच्छा, ये बताइए कि राजनीति में कैसे, क्योंकि आप जैसे आप कह रही हैं आपका संबंध गांव से रहा है, छपरा के गांव में आप पैदा हुई, वहीं पली बड़ी, उसके बाद आप आपकी आगे की जीवन यात्रा रही, लेकिन ये राजनीति में जो पदार्पण है वो कैसे हुआ? क्या ये एक महज इत्तेफाक था या जैसे आप कह रही हैं कि थाली में परोस के दिया गया?
नहीं नहीं। <laughs> मुझे दिया गया, लेकिन मैं इत्तेफाक नहीं कहेंगे इसमें।
<laughs> दिया गया। जी।
जब मैं अपने बचपन को देखती हूँ तो बचपन में कहीं न कहीं छोटी-छोटी बातों को लेकर आंदोलन करना, कुछ गीत बनाना, कुछ इस तरह से करते रहना की एक आदत थी।
हम्म। अच्छा। हम्म।
और लेकिन मैं हॉस्टल में रह के पढ़ती थी, छात्रावास में रह के बहुत कुछ सीखा था। गीता का कंठाग्र करना, ये करना, योग में कथक डांसर रही, बहुत कुछ सीखा हुआ, चूँकि मैं छात्रावास में रहती थी।
हम्म।
और जब विवाह हुआ तो ऐसे व्यक्ति से विवाह हुआ कि उस व्यक्ति का सपना राष्ट्र की सेवा, मतलब पॉलिटिक्स में जाना था।
हम्म।
तो मुझे बहुत ख़राब लगता था, ये क्या है, समझ में बात नहीं आती थी।
हम्म।
और उन्होंने मुझे जो सपना दिखाया, उन्होंने कहा कि मैं अपने आपके जीवन में सुख नहीं दूंगा, मेरे पास मैं पैसा नहीं कमाऊंगा, मैं राष्ट्र की सेवा में लगूंगा और आप थोड़ा बहुत कुछ काम करना।
हम्म। हम्म।
तो इस तरह का सपना दिखाया। मेरी उम्र सत्रह साल की थी, तो आप सोच सकते हो। लेकिन धीरे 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 उन्होंने भी नौकरी नहीं छोड़ी और ये ये उनमें था राजनीति में जाना।
हम्म।
राजनीति में गए तो जो मैं नहीं बन पाई वो बनते रहे। एमएलए बने, चुनाव लड़े, एमपी बने, मिनिस्टर बने, सारा वो। तो सारी सब संभालते हुए, घर का सब व्यवस्था, घर की व्यवस्था देखते हुए, अटल जी हैं, आडवाणी जी हैं, और भी लोग घर आ रहे हैं, ठहर रहे हैं, तो देखते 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 थोड़ी सी रुझान हुई होगी, फिर भी ज़्यादा नहीं थी क्योंकि बच्चों को संभालना, सब करना।
हम्म।
लेकिन ऐसा लगा कि जब दिल्ली से वापस जाना है तो स्वयं अटल बिहारी वाजपेयी जी ने मुझसे पूछा कि आप ये काम कर सकते हो महिला मोर्चा का।
हम्म।
तो मैंने कहा करके देखूंगी। अब किस तरह से फिर उलझ गई तो ज़्यादा ही उलझ गई, ज़्यादा ही उसमें डूब।
आप पहली महिला मोर्चा की आप अध्यक्ष बनी।
हाँ, अध्यक्ष बनाया तो मैंने नाम लिख के बनाया था राजमाता सिंधिया को, लेकिन उन्होंने स्वीकार नहीं किया।
जी।
उस संयोजिका थी तो मैं सह संयोजिका थी और उनका ही नाम पहला लिखा गया।
हम्म।
उन्होंने कहा नहीं मृदुला बनेगी।
जी, तो मृदुला तो बन गई बाद में, लेकिन ये बताइए कि पढ़ाई लिखाई आपकी हुई, आपने मनोविज्ञान में एमए किया और उसके बाद आप फिर अध्यापन में आपकी रुचि रही, आप लेक्चरर हो गई, आप स्कूल की प्रिंसिपल भी थी, है ना?
हम्म। हाँ, मैं पढ़ाती थी। मैं मनोविज्ञान की लेक्चरर हुई, लेकिन राजनीति के कारण ही वो लेक्चरशिप छोड़ दिया क्योंकि मेरे हस्बैंड उसमें बहुत व्यस्त हो गए।
हाँ। हम्म।
तो नाना जी देशमुख नेता थे, वह घर पर आते थे तो उन्होंने कहा आप दो शहर में हो तुम लोग, तो वो छोड़ो और आप स्कूल की प्रिंसिपल हो जाओ।
हम्म।
तो मैं सबकी बात मान लेती थी तो मैं स्कूल की प्रिंसिपल हो गई।
अच्छा।
लेकिन वो आठ वर्ष का जो मेरा अनुभव हुआ स्कूल के प्रिंसिपल के नाते, वो अद्भुत, बच्चों के साथ बहुत अच्छा अनुभव रहा।
हम्म। हम्म। तो ब, ये जो अध्यापन का काम है ये फिर आपने छोड़ा और आप फुल फ्लेजेड मतलब एक तरह से संगठन के काम में आप आप लग गई।
हाँ,
क्या कुछ उस समय के एक्सपीरियंसेस रहे हैं, मतलब बहुत करीब से आपने बड़े-बड़े दिग्गज नेताओं के साथ आप, आपने काम किया है, अनुभव कुछ हमें बताइए।
ये देखा मैंने, ऐसा कुछ जो संस्मरण आपको बताना चाहूँगी। इतना अधिक चिंता करते थे हमारे नेता, जैसे मान लीजिए हम ट्रेन से जा रहे हैं हमारी, तो वो नेता लोग ये ध्यान देते थे कि बीच-बीच में कौन-कौन सा स्टेशन आएगा। उस समय तो प्लेन की तो बात ही नहीं थी।
बिल्कुल।
तो जैसे हम जा रहे हैं छत्तीसगढ़, तो नेता ने ध्यान दिया कि इसको भोपाल में खाना मिलना चाहिए, कार्यकर्ता आएगा उसको वहाँ मिलना चाहिए, वहाँ कहाँ ठहरेगी, आदि आदि। और जहाँ हम जाते थे ठहरते थे तो नेता लोग ही आकर के फिर इसके बिस्तर की व्यवस्था ठीक है कि नहीं, सब बहुत केयर करते थे। तो ये सारा केयर हमारे लिए चिंता करते करते हम उनसे पर्सनली जुड़ गए, जैसे हमारे बड़े भाई हैं, सब हैं, तो वो भी नाता रिश्ता बनता गया।
हम्म।
तो बहुत, अब जैसे मेरा ये सौभाग्य रहा कि मैं छोटी सी कविता लिखती थी, छोटी सी कहानी लिखती थी, चार लाइन लिखती थी और वो जाके अटल जी को दिखाती थी और वो उसमें संशोधन करते थे।
हम्म।
एक मेरा गीत है, उसका कैसेट भी बना है, उसमें आधी पंक्ति मेरी है, आधी पंक्ति अटल जी की। गीत मैंने लिखा, लेकिन उन्होंने वो महिलाओं पे ही था।
क्या बात, बताइए क्या है वो, क्या थी वो? हाँ।
उठो बढ़ो अब बहुत सो लिया, पग पर पथ पर आगे बढ़ना है, देश धर्म के लिए तुझे फिर जगना और जगाना है, कौन कह रहा अबला तुझको, तू ही जीवन शक्ति है।
हम्म।
ऐसे करके लंबा गीत है।
हम्म।
तो उनको बहुत सारी पंक्तियाँ बहुत अच्छी लगी थी उसमें की, उन्होंने अंडरलाइन किया, लेकिन कुछ पंक्तियों पे आंख वो ऐसे कर लेते थे, उनको अच्छी नहीं लगी, तो फिर अपने से उन्होंने सुधार किया।
हम्म। अच्छी नहीं दिखी। हाँ।
तो बहुत सौभाग्यशाली रही हूँ मैं।
जी, तो राजनीति के साथ साथ जैसे आप कह रही हैं कि घर भी संभालना और उसके साथ साथ आपकी रुचि साहित्य में भी उतनी ज़बरदस्त तरीके से रही।
मुझे देखिए, घर संभालना हुआ मतलब पॉलिटिशियन का घर, पॉलिटिशियन की पत्नी है उसका घर जो होता है, कितने लोगों का आना जाना, भांति भांति के लोग।
हाँ। हम्म।
गांव से ये कारपेट बिछा है, गांव से लोग आ रहे हैं, कारपेट हमारे घर में नहीं होता था।
हम्म।
और उनके गांव पाँव में इतनी मिट्टी लगी हुई है, जूता में इतनी मिट्टी है, आपके ड्राइंग रूम में भले ही कारपेट नहीं है, सादा सादा रहता था, लेकिन वो सब आते थे, वो सब बर्दाश्त करना पड़ता था।
हम्म।
मतलब धीरे धीरे अभ्यास हो गया, ऐसा लगा कि नहीं कोई बात नहीं।
हम्म।
और उसी पर आके फिर बड़े नेता भी बैठते हैं। तो ये सारी चीज़ें राजनीति में इतनी सहनशीलता आ जाती है धीरे धीरे।
हम्म।
एक दूसरा, राजनीति में रहने से हम समाज के बड़े करीब हो जाते हैं, सारी समस्याएं लोग आके बताते हैं, हम देखते हैं।
हम्म। हम्म।
तो उन सारी बातों से साहित्य निकलना शुरू हुआ कि आखिर साहित्य है क्या।
हम्म।
तो इस सब जब देखा लोगों को नज़दीक से, मैं मेरी मान्यता है कि एयर कंडीशन में रख के हम गरीबी की कहानी नहीं लिख सकते, आपको जाना होगा। फिर जितने चुनाव होते थे, हम घर घर जाते थे, गांव-गांव जाते थे, और जाते थे तो इतने सारे अनुभव के पिटारा भर के ले आते थे। कैसे हैं लोग, तीनों वर्ग की महिलाएं कैसी हैं, कोठियों में कैसे रहती हैं, फ्लैट में कैसे रहती हैं, झुग्गी में कैसी रहती हैं। आज भी झुग्गी की मेरी दोस्त बहुत हैं, मैं उनके बिना बात किए हुए मेरे से नहीं रहा जाता है। मैं फ़ोन कर कर के आया, कल ही फ़ोन आया था।
हम्म।
तो समाज को पूर्ण रूप से समझने में
हम्म।
ये बहुत राजनीति, मैंने उसको इस तरह से लिया।
हम्म, मतलब साहित्य वो एक अमृत है जिसे आप लें तो आप आप ज़्यादा तंदुरुस्त होके समाज के कामों में भी जुड़ सकते हैं।
हाँ, हाँ, उससे, हाँ, कामों में।
एक छोटा सा ब्रेक ले लेते हैं मृदुला जी, एक छोटा सा ब्रेक ले लेते हैं Tejasvini में, लेकिन ये यात्रा अभी जारी रहेगी और संस्मरणों का जो एक लंबा सिलसिला है वो भी जारी रहेगा छोटे से ब्रेक के बाद।
एक बार फिर से आपका स्वागत है Tejasvini में। आज हमारे साथ जानी मानी साहित्यकार और भाजपा की वरिष्ठ नेता और गोवा की राज्यपाल Mridula Sinha हमारे साथ हैं। तो मृदुला जी, साहित्य की बात आप करी थी, आपने बहुत सारे उपन्यास लिखे, कहानी संग्रह हैं आपके, गीत कविताएं आप लिखती हैं और संपादिका भी रही हैं आप पांचवा स्तंभ की। आ, ये जो आपकी साहित्यिक यात्रा है, जैसे आप कह रही हैं कि वो ज़मीन से उठती है और पुरवैया का रंग जो है वो पूरा पूरा आप में है, आ, क्या चीज़ आप अभी इस समय अगर हम आपसे पूछें, क्या चीज़ है जो आपके मन में सबसे ज़्यादा बसती है साहित्य को लेकर?
देखिए, जो लोगों का मनोभाव है ना,
हाँ।
मैं आपको एक प्रसंग बताती हूँ जो मैं बार बार कहती हूँ।
हम्म। हम्म।
मैंने गांव में एक कलिया को देखा, उसका नाम कलिया।
हम्म।
बाढ़ में उसका सब कुछ उजड़ गया, उसके पास कुछ नहीं था, एक केवल बांस का खंभा था और छोटा सा जो जगह थी, झोपड़ी तो चली गई थी, उसको उसने गोबर से लीप के और वो बैठी थी, हुक्का पी रही थी।
हम्म।
उसको लोगों ने, गांव की महिलाओं ने जाके बताया मेरे बारे में कि वो आई हैं। मैं हमेशा जब जाती थी उसको कुछ कुछ देती थी, वीडियो थी वो सब, लेकिन इस बार जब गई तो बहुत सारा सामान लेके गई कि उसका सब कुछ गांव वालों ने बताया। जब मैं गई तो मुझे हिम्मत नहीं हो रही थी उसको टोकूं, मुझे लगा कितनी दुखी होगी, क्योंकि इसका तो सब कुछ लूट गया, अब तो कुछ बचा ही नहीं।
हम्म। हम्म।
लेकिन जैसे ही वो पीछे मुड़ी, किसी ने कह दिया बीच में कि दिल्ली वाली मालकिन आई है, वो जैसे ही किसी ने कहा वो मुड़ के मुझे देखी और इतनी तेजी से मुझे अखबार में भरते हुए और पोपले मुँह थे, सारा बूढ़ी हो गई थी, इतने जोर से हंसी।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं सोचती रह गई जिसके पास कुछ भी नहीं है वो इतना जोर से हंसता है और सब खुश है।
बिल्कुल। हम्म। हम्म।
मैं बाद में सोचने लगी एक साहित्यकार के नाते कि इसकी खुशी का राज क्या है, इसके पास कुछ नहीं है।
हम्म।
फिर मेरा ध्यान गया, इसने जो एक रचना की, गोबर से जो आंगन को लीपा हुआ था, उसको देख के वो प्रसन्न हो रही थी। मैं इस कंक्लूजन पे आई कि आनंद अभाव का होता है।
बिल्कुल।
जिसके पास कोई चीज़ नहीं है, एक दिया नहीं है, ऐसे भी मैंने बहुत सारी कहानियाँ लिखी है, सच्ची कहानी, और दिवाली के दिन वो एक दिया जलाता है और खुश है कि उसकी दिवाली है। तो मेरे कहने का मतलब, आज हम इतना सारा सामान हमारे पास है, इतनी साड़ियाँ हैं, इतने सारे खिलौने हैं, बच्चों आनंद कहाँ ढूंढेंगे?
खुश नहीं है लेकिन, हाँ? हाँ।
तो अभाव का आनंद, और अभाव का आनंद ढूंढने यदि हम चलते हैं तो विभिन्न प्रकार की कहानियाँ मिलती है और जिससे संतोष होता है मुझे।
हम्म। जी। जी, हम जानते हैं कि आपके महिला किरदारों पर आपने बहुत खूबसूरती से काम किया और बड़े सशक्त आपके महिला किरदार हैं, महिलाओं के लिए आपने बहुत सारा काम भी किया है। आ, कैसे देख रही हैं आज जबकि समाज में आ, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा दिया जा रहा है। आज जिस समाज की बात आप कर रही हैं, बहुत कुछ हमने अचीव किया, लेकिन आज भी गर्भ में ही बेटियों को मारा जा रहा है। ये सारी जो चीज़ें हैं, कैसे उद्वेलित करती हैं आपको?
देखिए, धीरे धीरे परिवर्तन बहुत आया है।
हम्म।
मैं फिर एक मिनट में आपको बहत्तर साल पहले की बात बता दूं।
हम्म।
बहत्तर साल पहले एक गांव में एक महिला गर्भवती हुई, लेकिन उसकी उम्र चालीस साल थी, इसलिए उसने किसी को बुला के और जो जंगली दवा होती है वो खा ली।
हम्म।
उसके पति को नहीं मालूम था कि वो गर्भवती है, और उसके पति ने आ, किसी और औरत ने आके बताया आपकी पत्नी तो गर्भवती है, उसने दवा खा ली। वह पति अपने गांव ही नहीं, अपने इलाका का पहला पति था जो अपनी पत्नी को ले जाके शहर ले जाके इलाज करवाया और बच्चा फिर गर्भ में ठहर गया और वह बेटी हुई। और फिर वह पहला पिता था जो अपनी बेटी को आठ वर्ष की उम्र में छात्रावास में भेजा, आज से बहत्तर साल पहले की बात है। और वो कोई नहीं, वो मैं थी जो मेरे पिता ने मुझे बचा लिया।
बिल्कुल। हम्म।
तो जितना हम इसका प्रचार करते हैं, अभी भी देखती हूँ गांव में और शहरों में भी, आप भी देखिएगा कि बेटियां ज़्यादा प्रिय होती हैं।
हम्म।
ये बात है ज़रूर कि उसको देख के लोग दुखी इसलिए होता है कि ये, ये चली जाएगी, लेकिन प्यार बहुत, इसमें कोई कमी नहीं होती है।
हम्म। हम्म।
दूसरी बात कि एक सूत्र मुझे किसी ने दिया था कि हम बेटी को दुलार देते हैं और बहू को अधिकार देते हैं। तो कई ये जो सोशल ये है ना, मैंने इस पे किया था, जननी को जन्मने दो, जन्मी को जीने दो।
हम्म।
2001 में मैंने ये शुरुआत की थी और उसमें कई तरह के कार्यक्रम दिए थे, कन्या जन्मोत्सव मनाओ, बहुत सारी चीज़ें।
हम्म। हम्म।
उसमें हमने एक सर्वे किया, ये जो समाज मन है ना, ये समाज मन के कारण और समाज मन में बेटियां जो हैं वो वो जन्म काल से उसमें भेदभाव होता है।
बिल्कुल।
कई राज्य हैं जहाँ बेटी के जन्म पर थाली नहीं बजाई जाती, बधावा नहीं गाया जाता। कई राज्य हैं जहाँ बेटी के जन्म पर पेड़ा, जलेबी और बेटे के जन्म पर लड्डू बांटा जाता।
हम्म।
ये बहुत गहरा धसा हुआ है हमारे दिमाग में बेटा बेटी का फर्क।
हम्म।
लेकिन आज जो पढ़ी लिखी लड़कियां और शहरों में हैं, संपन्न हैं, उनके पीछे यदि वो भ्रूण हत्या कराती हैं तो वो भाव अलग है।
बिल्कुल।
और उनका भाव ये है कि उनको एक ही बच्चा चाहिए, ये बहुत बड़ा कारण है।
हम्म।
और एक बच्चा चाहिए तो वो बेटा होना चाहिए।
बिल्कुल।
तो ये जो भाव है ना, हालांकि आज भी बेटियों का सम्मान, आप देखिए प्रधानमंत्री ने जब कहा कि सेल्फी फ़ोटो पिता के साथ भेजो।
हम्म।
कितने फ़ोटो आ गए, हम सुनते हैं कि दस लाख फ़ोटो आ गया।
हम्म।
तो मेरे कहने का अभिप्राय जो वो भाव है, उस भाव को अभी बेटी के प्रति जगाने की आवश्यकता है और बेटियाँ अभी सब जगह जा रही हैं। मैं गांव की पगडंडी पर जब देखती हूँ, एक एक पिता अपनी छोटी सी बेटी को अपने कैरियर पर बैठा के स्कूल बैग लेके स्कूल छोड़ता है,
हम्म। वो वाकई वो एक मौका होता है जो कि आप हाँ बिल्कुल करते हैं।
पिता करता है, हाँ। और जब वो लड़की कुछ कर लेती है, नौकरी करती है, बड़े पोस्ट पे जाती है, तो उसी पिता को या तो कैरियर पे बैठाती है या मोटरसाइकिल पे बैठाती है, गाड़ी में बैठाती है, गाड़ी में बैठाती है, जिसको जो।
गाड़ी में बैठा <laughs> या गाड़ी में बैठा जी। मृदुला जी, मृदुला जी आप स्वच्छ भारत मिशन से भी आप उसकी एम्बेसडर हैं, ब्रांड एम्बेसडर हैं। कैसे आप देख रहे हैं? और हम देख रहे हैं कि काफ़ी आप सक्रिय रूप से आप लगी हुई हैं, आपने उसको आगे बढ़ाने का एक मन में ठान लिया। कैसे बढ़ रहा है ये मिशन आगे?
देखिए, जब प्रधानमंत्री ने पहला नाम मेरा लिया तो मैं इस सोच में पड़ी पड़ गई कि मुझे क्यों बनाया।
हाँ।
तो मैं इस निर्णय पे आई कि उनको मालूम था कि मैं परिश्रम करती हूँ, कर्म में विश्वास करती हूँ और कुछ इनोवेटिव आइडिया।
हाँ। हम्म।
मैं आपको संक्षेप में कहना चाहती हूँ, ये जो स्वच्छता अभियान है, वो स्वच्छता अभियान हैबिट फॉर्मेशन है।
हम्म।
हम लोग को अपने जो आदतें हैं उसमें सुधार करनी है, एक बात।
हम्म।
दूसरी बात कि स्वच्छता अभियान भारत के लिए बहुत मुश्किल बात नहीं है। यदि हम हर व्यक्ति यह तय कर लेता है कि हम स्वच्छ जीवन ये करेंगे तो उसमें कोई बड़ी बात नहीं है।
हम्म।
और मैंने अभी मैंने सोचा कि बच्चों को टारगेट बनाना चाहिए।
हम्म।
जो हम लोग हैं अपने व्यवहार में सुधार करें वो एक बात है, लेकिन तो हमने स्कूल्स को लिया है मैंने, और सारे स्कूल में बच्चों के लिए गीत लिखा है।
अच्छा। जैसे क्या है वो?
अभी तो मुझे उतना याद नहीं आ रहा है।
दो पंक्तियाँ।
निर्भय बच्चे निर्मल देश,
हम्म।
दूर करेंगे भारत माँ के सारे कले कलेश, ऐसे करके।
हम्म।
बच्चा जो है उसमें ये है कि भारत माता कहती है कि मैं तो अपने शरीर पे कूड़ा धो ढोते धोते परेशान हो गई, अब कौन इसका इलाज करेगा, मुझे कूड़े से कौन मुक्ति लाएगा।
हम्म।
तो नन्हे नन्हे बच्चे कहते हैं हम अपने नन्हे हाथों से साफ सफाई कर देंगे सब। बहुत लंबा गीत और शीघ्र आपके टेलीविज़न पे आने वाला है, क्योंकि प्रधानमंत्री ने बहुत पसंद किया उसको, सबने पसंद किया है।
हम्म। अच्छा।
तो हर स्कूल में, हर मीडिया में, हर जगह वो गीत बजे, यह बन गया है, उसका स्वर वगैरह बन गया है ये सब।
हम्म।
तो और एक शपथ बच्चों के लिए किया है।
हम्म।
एक शपथ तो प्रधानमंत्री ने दिया है, मैं देश भर में लोगों को दिलवाती हूँ, और एक शपथ मैंने लिखा है छोटे बच्चों के लिए, स्कूल में प्रतिदिन ये शपथ दिलाई जाएगी और ये जो ह्यूमन रिसोर्स मिनिस्टर है उसने स्वीकार कर लिया।
हम्म। हम्म।
गोवा में सब उसमें छोटी छोटी बातें हैं, हम हाथ धोकर खाना खाएंगे, पैर धो के बिछावन पे जाएंगे, माँ की बात मानेंगे आदि आदि, छोटी बातें जो बच्चे याद रखें।
बिल्कुल। जी। जी, अच्छा मृदुला जी, अब आप गोवा की गवर्नर हैं, राज्यपाल हैं, क्या कुछ ऐसे हमने सुना है कि आपको नए प्रयोगों का बड़ा शौक है, इनोवेशंस का बड़ा अच्छा लगता है, आइडियाज़ बहुत सारे हैं आपके पास, कैसे इन आइडियाज़ को आप?
नहीं, केवल नहीं, केवल गोवा के लिए, लिए नहीं, आ, काम तो मैंने बहुत किया है, लेकिन मैं आपको दो उदाहरण देना चाहूँ।
हम्म। हम्म।
एक हमने काम शुरुआत किया है चांद के साथ साथ।
हम्म।
क्या है कार्यक्रम? तो प्रत्येक पूर्णिमा को हम अपने यहाँ कुछ गांव के लोग, कुछ शहर के लोग, कुछ विद्यार्थी, कुछ आदिवासी, इस सब को बुलाते हैं, उन सबका भोजन की व्यवस्था करते हैं।
हम्म।
परिसर में एक भी बत्ती नहीं जलती है, सारे बल्ब बुझा देते हैं और वो हम चांदनी रात में बैठते हैं।
हम्म।
लोग इतना एंजॉय कर रहे हैं, जो आते हैं लोग कहते हैं कि अरे हम तो चांदनी में बैठना भूल गए।
हम्म।
और चांदनी में ही फिर काव्य है, गोष्ठी है, कुछ कुछ कार्यक्रम ये सब होता है।
हम्म।
तो सीधे सीधे उसमें है कि भाई शीतलता है, बत्ती का कम उपयोग करो आदि, ये है चांद के साथ साथ पसंद है सबको।
ओके। हम्म।
दूसरा एक कार्यक्रम है सच्ची दोस्ती।
अच्छा।
वो सच्ची दोस्ती के पीछे जो कारण है कि हम समाज में देख रहे हैं कुछ लोग गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ते हैं और कुछ लोग पब्लिक स्कूल में पढ़ते हैं, और आप देखोगे कि गवर्नमेंट स्कूल और पब्लिक स्कूल के बच्चे वो जवान हो जाते हैं, बूढ़े होते हैं, लेकिन मिलते नहीं हैं, एक भारतवासी के रूप में नहीं मिलते, उनका फासला बना रह जाता है, आगे जाने पे फासला रहता है।
हम्म। हम्म।
ये हमारे देश के लिए बहुत बड़े खतरा की बात है। कितनी भी हम उपलब्धियां कर लें, कितना विकास कर लें, समाज में इतनी दूरियां हैं। दूरियां तो बहुत प्रकार की है, जाति के नाम पर है, इसका है, लेकिन ये फासला जो है कम करने के लिए हम क्या करें। और एक हमारे गार्डन में देखा ऐसा पेड़ भी है कि पोषण तो एक ही पेड़ लेता है जड़, लेकिन पांच वृक्षों को पालता है। तो उसको देख के भी मुझे और ये बात आई, तो हमने 20 बच्चे अभी जो प्रयोग किया है, शुरुआत की है, 20 बच्चे आ, सरकारी स्कूल के, 20 बच्चे पब्लिक स्कूल को बुलाया और उनको गले मिलके वो कान में कहते थे एक दूसरे को, ये दोस्ती हम नहीं तोड़ेंगे।
हम्म। क्या बात है।
एक एक।
<laughs> हाँ।
अच्छा, उनको हमने किट दिया है, उस किट में पोस्ट कार्ड दिए हैं, पंद्रह दिन पे पोस्ट कार्ड लिखना है, चिट्ठी लिखो, आठ दिन पे मिलो आपस में और डायरी लिखो, ये सब दिया है हमने, डायरी दी।
अच्छा, चिट्ठी लिखो, <laughs> अच्छा, ओके, जी,
अब ये सब डायरी का मतलब ये है कि वो डायरी जब लिखना शुरू करेंगे तो दो महीने बाद हमारे जो ऑब्जर्वर हैं वो देखेंगे कि अपने मित्र का नाम कितनी बार लिखता है, यदि लिखा तो मित्रता बन रही है।
हम्म। अच्छा, स्वीट
तो इस तरह के कई कन्या जब
प्रयास और पहल आप करें। अब चलते चलते अगर मैं आपसे ये जानना चाहूँ कि जो कुछ आज आपने अचीव किया उसका श्रेय किसको देना चाहेंगी और आगे भविष्य में आप आपकी क्या इच्छा है जो आप करना चाहती हैं?
देखिए, श्रेय मुझे यहाँ तक पहुँचाने में बहुतों का हाथ है, लेकिन श्रेय मैं अपने पति को देती हूँ।
जी। हम्म।
उन्होंने सचमुच, मेरा जब विवाह हुआ था तो मेरे आ, मा, मेरी माँ को उन्होंने कहा था, ये माटी का लोंदा है, आपने दिया है मुझे, आँख नहीं है, कान नहीं है, <laughs> लेकिन उन्होंने कहा था कि मैं आँखें गढ़ लूँगा।
अच्छा। हम्म। ओहो।
तो चूँकि हमारे एज का भी आठ वर्ष का फासला रहा, तो उन्होंने वो दिखाने की कोशिश मुझे की। और जब मैं थोड़ी थोड़ी अखफोड़ हुई, दुनिया देखने लगी, तो उसमें तो सारे नेता जिनका मैंने नाम कहा, सारी सहेलियां, सब कुछ, सब बहुतों का होता है बूंद, हर हर व्यक्ति के निर्माण, लेकिन मैं उनको और अपने पिता को, पिता ने ही तो जैसा मैंने आपको कहा कि वो उस गांव में जहां कोई पढ़ती नहीं थी, कभी कोई स्कूल नहीं गई थी इलाके में, वहाँ मुझे उन्होंने छात्रावास में भेजा, पढ़ाया।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मुझे ने, और मेरे ससुर हैं, तो मुझे तीन पुरुषों ने मिलके बढ़ाया है। मैं माँ को श्रेय नहीं देती हूँ, माँ ने तो केवल उनकी बात मानी है, मैं तीन पुरुषों ने मिलके बढ़ाया मुझे आगे।
हम्म। जी। चलिए, हमें उम्मीद है और हमारी पूरी शुभकामनाएं हैं कि आप ज़िंदगी में इसी प्रकार से आगे बढ़ती रहें, संबल बनती रहें और दिशा दिखाती रहें। बहुत बहुत धन्यवाद मृदुला जी हमसे बात करने के लिए, शुक्रिया।
चलिए, बहुत आशीर्वाद आपको।
तो ये थी हमारी आज की Tejasvini. अगले हफ्ते एक नई शख्सियत से आपकी मुलाकात कराएंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, नमस्कार।